Good morning students, I hope आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए बच्चों, आज हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं lesson-11, ठीक है। lesson-11 में क्या है देखते हैं, Mitthu the parrot, ठीक है। Mitthu that means Mitthu and parrot means होता है तोता, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Reema had a pet Mitthu, Mitthu was a parrot, ठीक है। तो देखिए बच्चों, Mitthu आप लोग सभी जानते हैं ना, जो तोता होता है, parrot होता है, उसको हम Mitthu बोलते हैं, है ना। तो रीमा के पास क्या था, एक पेट, पेट मीन्स पालतू, है ना, पालतू Mitthu था। और वह क्या था, एक parrot, वह क्या था, एक तोता था। She kept in a cage, देखिए केज मीन्स होता है पिंजरा, और उसे कहाँ रखा गया था बच्चों, पिंजरे में रखा गया था। A hunter caught it from the forest, देखिए हंटर मीन्स शिकारी, कॉट मीन्स पकड़ना एंड फॉरेस्ट मीन्स जंगल, मतलब एक शिकारी ने उसे कहाँ से पकड़ कर लाया था, जंगल से पकड़ कर लाया था, ठीक है। Reema papa's sorry Reema's papa bought it for her, देखिए रीमा के जो पापा थे, है ना, उस Mitthu को उन्होंने किसके लिए, रीमा के लिए बॉट that means खरीद कर लाया था, ठीक है। Reema loved Mitthu very much, जो रीमा थी वह Mitthu से बहुत क्या करती थी, प्यार करती थी, मतलब उसका बहुत ही क्या करती थी, केयर, देखभाल करती थी। She bathed it every day, देखिए बाथड मीन्स होता है नहा, नहलाना, है ना, वह उसे रोज क्या करती थी, एवरी डे मीन्स उसे रोज क्या करती थी, वो नहलाती थी। She gave Mitthu good food and a clean water, और वह जो Mitthu था, है ना, Mitthu मतलब जो parrot था, उसको वह क्या करती थी, रोज क्लीन, उम, मतलब फूड खाना देती थी, साफ पानी देती थी, है ना, क्लीन वाटर मतलब भोजन और पानी उनको प्रॉपरली देती थी, डेली उसको क्या करती थी, नहलाती थी। Mitthu like the chilli and the guava most, देखिए जो Mitthu था, है ना, देखिए यहाँ पर पिक्चर दिया गया है बच्चों, है ना, ये एक पिंजरा है, इस पिंजरे में क्या है, एक parrot है, ठीक है। देखिए Mitthu like the chillies and the guava most, chilli means मिर्ची, गुआवा मीन्स होता है अमरूद। तो जो Mitthu था, है ना, parrot था, उसको चिली और गुआवा क्या था, बहुत ही पसंद था, ठीक है। Mitthu repeated the words of Reema's and her friends, देखिए रिपीटेड मतलब दोहराना, और जो वो तोता था, है ना, मतलब Mitthu, वह उस रीमा और उसके फ्रेंड जो भी कुछ बात बोलते थे उसको वो क्या करता था, रिपीट मतलब दोहराता था, ठीक है। They enjoyed a lot, lot talking with Mitthu, देखिए रीमा और उसके फ्रेंड उससे बात करना क्या करते थे, बहुत ही मतलब पसंद करते थे, है ना, उनको बहुत ही इंजॉयड मतलब आनंद आता था।
But Mitthu did not they but Mitthu did not enjoy the food or love given to him. तो देखिए, है ना, जो Mitthu था उसको रीमा बहुत ही केयर करती थी, उन, उसके साथ उसको मतलब बात करना भी बहुत मज़ा आता था, है ना। लेकिन जो Mitthu था उसको did not enjoy, उसको मतलब बिल्कुल भी इंजॉय, मज़ा नहीं आ रहा था, ना ही खाने पीने में, ना ही कुछ चीज़ में, ठीक है। देखिए यहाँ बोला गया है did not enjoy the food or love given to him, but उसको खाने पीने या उसका जो केयर करना था उसको मतलब अच्छा नहीं लगता था। It wanted to fly in the sky. देखिए क्यों? क्योंकि वह क्या करना चाहता था, वह भी खुले आसमान में उड़ना चाहता था, ठीक है। कौन? Mitthu. देखिए it wanted to fly in the sky and eat the fruits on the trees. देखिए वह भी क्या करना चाहता था, खुले आसमान में उड़ना चाहता था, है ना, आ, मतलब पेड़ों से फल, मतलब फल खाना चाहता था, है ना। वह पिंजरे में नहीं रहना चाहता था, इसलिए उसको ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती थी, ठीक है। It saw, it saw birds flying in the sky, they were free, they were not in cage. देखिए it saw birds flying in the sky, उसने मतलब सा मीन्स देखना, बर्ड्स मतलब पक्षी या चिड़िया, है ना, फ्लाइंग, उसने क्या किया, पक्षियों को उड़ते देखा, है ना, बाहर आसमान में उसने पक्षियों को उड़ते देखा। दे वेयर फ्री, वह क्या थे, फ्री थे, that means स्वतंत्र थे, वह खुले आसमान में क्या कर रहे थे, उड़ रहे थे। They were not in cage, वह पिंजरे में नहीं थे। They were with their friends, Mitthu was so sad, ठीक है। इसलिए जो Mitthu था, है ना, वह क्या था, वाज सो सैड, इसलिए वह बहुत दुखी था। क्यों दुखी था? क्योंकि वह खुले आसमान में उड़ना चाहता था, है ना, पेड़ों से फल तोड़कर खाना चाहता था। उसने अपने अन्य जो बर्ड्स थे उनको उड़ते हुए देखा, वह स्वतंत्र थे, खुले आसमान में उड़ रहे थे, इसलिए जो Mitthu था, है ना, वो क्या था, बहुत ही सैड था, that means दुखी था, ठीक है। One day an old parrot came outside the window. देखिए वन डे that means एक दिन, आ, एक ओल्ड, ओल्ड मतलब एक पुराना, है ना, बूढ़ा, मतलब एक ओल्ड parrot है ना, पुराना तोता आया, एक बूढ़ा तोता आउटसाइड द विंडोज मतलब खिड़की के पास, ठीक है, खिड़की के बाहर आया। जैसे यहाँ आप लोग पिक्चर में देख सकते हैं, ये विंडो है और यहीं पर जो रीमा का आ, Mitthu है वो है।
The window was near Mitthu's cage. जो विंडो था, जो Mitthu का कैज था, that means पिंजरा था, विंडो के क्या था, नियर मतलब पास में था। How can I, how can I come out of this cage asked Mitthu. फिर Mitthu ने पूछा इस ओल्ड parrot, parrot से कि मैं, अम, इस पिंजरे से बाहर कैसे आ सकता हूँ, है ना। ऐसा किसने पूछा, जो रीमा, रीमा का जो Mitthu था उसने, ठीक है। किससे, ओल्ड एक जो parrot आया था विंडो के पास उससे, ठीक है। Lay still and pretend to be dead, they then they will take you out of the cage. देखिए उसने कहा lay still and pretend to be dead, when you see open sky fly away, the old parrot advice. देखिए तो जो एक बूढ़ा parrot था, है ना, ओल्ड parrot था, उसने क्या एडवाइस दिया, lay still and pretend to be dead. तुम क्या करना, ले स्टिल मतलब चुपचाप शांत लेट जाना, है ना, तुम, अ, चुपचाप शांत लेट जाना, है ना। डेड मतलब मरने का क्या करना, तुम बहाना करना। Then they will take you out of the cage, ठीक है, तुम चुपचाप लेट जाओगे, मरने का बहाना करोगे तो तुमको क्या करेंगे, जो कैज है, पिंजरा है, है ना, उससे क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे। When you see open sky fly away the old parrot advice. फिर तुम क्या करना कि जब तुमको, अ, मर गया समझ के, है ना, अ, पिंजरे से कैद से बाहर निकालेंगे तो तुम खुले आसमान में बहुत दूर उड़ जाना। ऐसा किसने एडवाइस दिया, ओल्ड parrot ने, ठीक है। जो एक, अ, ओल्ड parrot था, है ना, बूढ़ा तोता था, उसने यह एडवाइस दिया, फिर तुम, अ, जो कैद है उस पिंजरे से बाहर निकल सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा Mitthu the parrot, ठीक है। इसका आगे का कहानी हम अगले दिन पढ़ेंगे, ठीक है। आशा करती हूँ बच्चों हमने जितना पढ़ा आप लोगों को समझ में आया होगा। आप लोगों का एस डब्ल्यू की आप लोगों को भी इस चैप्टर को एक एक स्पेलिंग करके रीड करना है, जहाँ तक हो सके मीनिंग निकालने की कोशिश करिएगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट डे हम नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं। Thank you.